नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल babies world India में। और आज का ये वीडियो है बच्चों के self introduction से रिलेटेड। ये भी अगेन एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारी एक बहुत ही रेगुलर व्यूअर हैं श्वेता मिश्रा जी, उन्होंने इस वीडियो को बनाने के लिए रिक्वेस्ट दी थी। तो इन शॉर्ट मैं बता दूं कि बच्चों को जब self introduction सिखाते हैं तो एज के हिसाब से उनको क्या-क्या चीज़ें सिखानी है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। जैसे कि अगर आपका बच्चा अभी जस्ट थ्री इयर्स का है या फिर थ्री एंड हाफ ईयर्स का है और आप उसको सिखा रहे हो चीज़ें, तो उसको आप अपना नाम सिखाओगे, मम्मी डैडी का नाम सिखाओगे और वो कहाँ रहता है, जो आपके एरिया का नाम है वो सिखाओगे, ताकि बहुत ज़्यादा वो कंफ्यूज नहीं हो। ये तीन चीज़ें बेसिक हैं। और उसके बाद चौथी चीज़ है बच्चा किस स्कूल या प्री स्कूल में जाता है उसका नाम बच्चे को पता होना चाहिए। तो ये चीज़ें बेसिक हैं। और इसके अलावा आ, कुछ चीज़ें कुछ चीज़ें और आप बता सकते हो बच्चे को self introduction के लिए। अगर आपका बच्चा किंडरगार्टन में अपना self introduction दे रहा है, मतलब अगर आपका बच्चा ऑलरेडी पाँच साल का हो गया है तो उसके लिए जब बच्चा अपना self introduction दे रहा है तो फिर छः सात लाइन के भी आप self introduction की चीज़ें सिखा सकते हो। तो आइए मैं आपको डिटेल में थोड़ा बता देती हूँ कि आपके बच्चे को आपको क्या-क्या चीज़ें self introduction में सिखानी है।
तो जो फर्स्ट थ्री लाइन्स हैं वो है बच्चे का नाम। फॉर एग्जांपल बच्चे का नाम अगर रियान है तो hello my name is Riyan, I am five years old. बच्चे की जो भी उम्र है वो बच्चा बताएगा। नेक्स्ट सेंटेंस बच्चा बोलेगा आई गो टू किंडरगार्टन, मतलब मैं किंडरगार्टन में जाता हूँ। या फिर अगर बच्चा नर्सरी में जाता है तो आई गो टू नर्सरी, या लोअर किंडरगार्टन या अपर किंडरगार्टन, बच्चा जिस ग्रेड में भी जाता है उसके बारे में बताएगा। नेक्स्ट बच्चा अपना स्कूल का या फिर प्ले स्कूल का नाम बता सकता है। आई गो टू, जो भी बच्चे का स्कूल का नाम है वो बताएगा। और next sentence I live in, जिस एरिया में भी आप रहते हो, फॉर एग्जांपल अगर मुंबई के लोखंडवाला में हो आप तो उस एरिया का नाम I live in Lokhandwala Mumbai. अगली चीज़ आती है बच्चे के माता पिता का नाम, यानी कि my father's name is, my mother's name is, ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है तो अगले सेंटेंसेस में आपको ये सिखाना है। फिर बच्चा अब थोड़ा सा अपने बारे में इंट्रोडक्शन देगा कि बच्चे के फ्रेंड्स के बारे में, बच्चे के पसंद नापसंद के बारे में। तो I have lots of friends, यानी कि मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, और उसमें से अगर उसका कोई ख़ास दोस्त है तो but my best friend is, उसका नाम बताएगा। Now it comes to kids hobby. तो अगर बच्चे की कोई हॉबी है, कुछ पसंद है खेल में, तो उसके बारे में बताएगा। Like I like dancing, I like singing, या फिर I like painting, जो भी बच्चे को पसंद है, या फिर ये सारी चीज़ें करता है वो, ये सारी चीज़ें उसको पसंद है तो ये सारी चीज़ें भी बता सकता है। साथ ही अगर बच्चे को कोई गेम पसंद है तो फॉर एग्जांपल जैसे कि अगर उसको फुटबॉल खेलना पसंद है तो बोलेगा I like playing football.
साथ ही अपने फेवरेट फूड के बारे में भी बच्चा बता सकता है कि बच्चे का क्या पसंदीदा खाना है, like my favourite food is. So introduction में आ गया बच्चे का नाम, बच्चे का एज, बच्चे का के स्कूल का नाम, बच्चा किस ग्रेड में जाता है उसके बारे में, बच्चा कहाँ रहता है, बच्चे के मम्मी डैडी का नाम, बच्चे के फ्रेंड्स के बारे में और बच्चे की हॉबी के बारे में।
सो गाइज, आज के इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा हो वीडियो तो don't forget to like, share and comment on this video and please subscribe our channel and press the bell icon to stay tuned. Thank you so much for watching this video. Bye bye.